दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का online Adda for study YouTube channel पर। इस वीडियो में हम बात करेंगे एक बड़ी अपडेट के बारे में जो कि संबंधित है नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती के विज्ञापन को लेकर, जहां पे भर्ती का विज्ञापन जारी कर दिया गया है। इसकी जो परीक्षा आपको देखने के लिए मिलेगी वो 31 अक्टूबर 2022 को इसी साल देखने के लिए मिलेगी। आवेदन की बात की जाए तो आज से ही इसके जो आवेदन है वो शुरू हो जाएंगे। वेतन लगभग 30,000 के समथिंग होगा। आयु कितनी होनी चाहिए, टेट कौन सा लगेगा, टेट या फिर सी टेट। इसके अलावा अगर बात की जाए इसकी योग्यताओं के बारे में, चयन प्रक्रिया को लेकर पदों की संख्या और भी तमाम ऐसी जानकारियाँ जो भी इस वीडियो से मतलब इस भर्ती से संबंधित हैं इस वीडियो में आपको बताई जाएंगी। तो वीडियो को लाइक कर दें, साथ ही शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें जिससे कि जानकारी आप सभी को सबसे पहले मिलती रहे। चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों मैं आपको उन्हीं भर्तियों के बारे में जानकारी देता हूं जो वैकेंसी यहां पे वर्तमान में ऑथेंटिक निकाली जाती हैं, क्योंकि आप जानते हैं कि सोशल मीडिया पे कई नकली भ्रामक और हम कह सकते हैं कि जो नकली विज्ञापन है वो जारी किए जाते हैं, जिनकी जानकारी भी आपको मैं दे देता हूं जिससे कि आप आवेदन ना करें। लेकिन ये वैकेंसी बिल्कुल ठीक है और इसके लिए आप सभी जाकर किसी भी वेबसाइट को चेक कर सकते हैं आवेदन करने के संबंध में। अगर बात की जाए आवेदन को लेकर तो यहाँ पे देखने के लिए मिलेगा कि 15/9/2022 के आप सभी इसके लिए जो आवेदन है वो कर सकते हैं। अगर बात की जाए last date of closing application के बारे में तो वो यहाँ पे 6/10/2022 देखने के लिए मिलती है। Last date of deposit fees की अगर बात की जाए तो वो यहाँ पे लिखा हुआ है 10/10/2022 तक आप कर सकते हैं। इसके अलावा अगर बात की जाए display of fee confirmation list के बारे में, जिनकी यहाँ से फीस कंफर्म हो जाएगी और उसके बाद में परीक्षा के लिए क्वालिफाई किए जाएंगे, उनकी जो लिस्ट है वो यहाँ पे 18/10/2022 को जारी कर दी जाएगी। बात की जाए schedule of written test to be notice, मतलब जो आपका एग्ज़ाम देखने के लिए मिलेगा, तो यहाँ पे लिखा हुआ है जो भी अभ्यर्थी यहाँ पे अपलोड की जाएगी लिस्ट, उन सभी का एग्ज़ाम 31/10/2022 को देखने के लिए मिलेगा। ये सारी जानकारी आप सभी को इनकी ऑफिशियल वेबसाइट पे देखने के लिए मिलती है। अब आपके मन में सवाल होगा कि भर्ती का नोटिफिकेशन कहाँ से जारी किया गया, तो उसी के बारे में जानकारी सबसे पहले दे देते हैं। यहाँ पे दोस्तों आप सभी को देखने के लिए मिल जाएगा। अगर बात की जाए नोटिफिकेशन के बारे में, इसका जो नोटिफिकेशन जारी किया जाता है Samagra Shiksha Chandigarh third floor additional deluxe building, पूरा का पूरा जो एड्रेस है वो लिखा हुआ है। इसके अलावा नीचे आप सभी के सामने पूरी जानकारी देखने के लिए मिलती है। नोटिफिकेशन जारी किया गया 13/9/2022 को वेबसाइट पर अभी देखने के लिए मिलता है। इसके अलावा लिखा हुआ है कि ओनली ONLINE माध्यम से ही आप सभी इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। यहाँ पे अगर बात की जाए ओपनिंग डेट मैंने आपको बता दी है 15 सितंबर 2022, 6 अक्टूबर 2022 तक आवेदन कर सकते हैं। इसके साथ ही अगर बात की जाए यहाँ पे पे स्केल के बारे में, Samagra Shiksha invite online application for eligible candidate to fill up 158 post, मतलब एक पोस्ट के लिए यहाँ पे जेबीटी, जेबीटी का मतलब क्या होता है, जूनियर बेसिक टीचर लिखा हुआ नीचे, जिसको हमारे उत्तर प्रदेश के अंदर कहा जाता है प्राइमरी टीचर वन टू फाइव के लिए। यहाँ पे एक नोट करने वाली बात आपको बता दूँ, यहाँ क्या होता है कि अलग-अलग राज्यों के अंदर प्राइमरी टीचर के शिक्षक जो होते हैं वो उनको अलग-अलग नाम से पुकारा जाता है। जैसे कि आप उत्तर प्रदेश में डीएलएड मानते हैं, है ना, मैं आगे दिखाऊंगा, यहाँ पे लिखा भी हुआ है। इसके अलावा अगर आप राजस्थान जाते हैं तो जेबीटी देखने के लिए मिलेगा, चंडीगढ़ या फिर अगर पंजाब में आप जाते हैं तो वहाँ पे जेबीटी या फिर ईटीटी आपको देखने के लिए मिलता है। अगर आप राजस्थान में जाते हैं वहाँ बीएसटीसी देखने के लिए मिलता है, है ना। तो यहाँ पे अलग-अलग नाम से पुकारा जाता है, लेकिन मतलब एक ही होता है और वो आप सभी जानते हैं क्या होता है कि प्राथमिक शिक्षक बनने के लिए एक योग्यता, ठीक है। अगर बात की जाए पे स्केल के बारे में तो उनतीस हज़ार दो सौ रुपये आप सभी को देखने के लिए मिलेगा, जिसको यहाँ से रिवाइज़ किया जाएगा टाइम टू टाइम, जो भी यहाँ से चीज़ें देखने के लिए मिलती हैं रूल एंड रेगुलेशन के अनुसार। मतलब जो आपकी सैलरी होगी वो समय समय पर बढ़ती रहेगी। अब बात कर ली जाए पदों की संख्या के बारे में, जेबीटी मतलब कि प्राइमरी टीचर के लिए जनरल के लिए पिचहत्तर पद हैं, ओबीसी के इकयावन पद हैं, एससी के छब्बीस हैं, ईडब्ल्यूएस के सोलह है। टोटल पोस्ट अगर बात की जाए तो एक सौ अट्ठावन देखने के लिए मिलते हैं। इसके अलावा छः पोस्ट आपको देखने के लिए मिलती है पीडब्ल्यूडी के बारे में, जहाँ पे आप सभी के सामने लिखा हुआ है। वीएच की one, H H one, O H की आ, दो है, अदर के लिए दो देखने के लिए मिलेगी। ईएसएम की अगर बात की है तो सोलह आप सभी के सामने जो पोस्ट है वो लिखी हुई है। टोटल यही पोस्ट आप सभी को देखने के लिए मिलेंगी एक सौ अट्ठावन, ठीक है। नीचे और भी जानकारियाँ आप सभी के सामने लिखी हैं। अगर आप इस नोटिफिकेशन को रीड करना चाहते हैं तो इनकी ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर आप सभी इसको डाउनलोड भी कर सकते हैं, जहां पे आप सभी को ये देखने के लिए मिल जाएगा, या फिर जो भी आप वेबसाइट पर विश्वास करते हैं उस पर जाकर डाउनलोड कर लें, आपको वहां से भी नोटिफिकेशन मिल जाएगा। बात कर लेते हैं कुछ और जानकारियों के बारे में जो कि आप सभी की असेंशियल क्वालिफिकेशन को लेकर हैं। आप जानते हैं कि अगर आप प्राइमरी में शिक्षक बनना चाहते हैं तो आपका डिप्लोमा इन एलिमेंट्री एजुकेशन होना चाहिए, जिसको डीएलएड कहते हैं या फिर बीएड कहते हैं या फिर जेबीटी कहते हैं। अब यहाँ पे लिखा हुआ है कि आप सभी के पास में क्या होना चाहिए, ग्रेजुएशन होना चाहिए फ्रॉम रिकॉग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी के माध्यम से, पहला। दूसरा, आपके पास में diploma in elementary education DElEd होना चाहिए, बाकी जिस भी नाम से जाना जाता हो। और इसके बारे में नीचे आप सभी के सामने लिखा हुआ है less than two years duration recognise by NCTE के माध्यम से। तीसरा क्या मांगा जाता है प्राइमरी के लिए, तीसरा मांगा जाता है टीईटी का सर्टिफिकेट। टीईटी का सर्टिफिकेट कौन सा लगेगा, यहाँ पे आपको सी टेट देखने के लिए मिलेगा। सी टेट आप सभी का लेवल वन वाला जो होगा, वन टू फाइव के लिए जो आपने पास किया होगा, वही अभ्यर्थी इसमें आवेदन कर सकते हैं, दूसरे अभ्यर्थी नहीं कर सकते। अगर आपके पास यूपी टेट है या फिर कोई भी टेट है तो आपका नहीं चलेगा, बस आपका सी टेट होना चाहिए वन टू फाइव वाला, साथ में आपके पास डीएलएड होना चाहिए।
सवाल होगा कि सर बीएड वाले अभ्यर्थी आवेदन कर सकते हैं कि नहीं, तो बिल्कुल यहाँ पर लिखा हुआ है ग्रेजुएशन विद 50% मार्क्स के साथ में अगर आपने बीएड कर रखा है और साथ में आपके पास में सीटेट है लेवल वन वाला, तो आप इसके लिए भी आवेदन कर सकते हैं। इसके अलावा और भी बहुत सारी जानकारी लिखी है। इसके अलावा जो भी डिग्री आती हैं जो कि बीएड और डीएलएड के समकक्ष हैं वो भी आवेदन कर सकते हैं। लेकिन बीएड वाले छात्रों, आप जानते हैं कि जो भी बीएड वाले अभ्यर्थी होंगे उनको सिक्स मंथ का ब्रिज कोर्स देखने के लिए मिलेगा, जैसा कि लिखा हुआ है undergo a six month bridge course in elementary, जो कि बीएड वाले छात्रों को देखने के लिए मिलेगा, जो कि दो साल के अंदर अपॉइंटमेंट के अंदर करवा दिया जाएगा। नीचे और भी बहुत सारी जानकारियाँ लिखी हुई हैं, अगर आप चाहें तो पढ़ सकते हैं। सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में यहाँ पे आपको देखने के लिए मिलता है कि मेरिट लिस्ट के अंदर आपका जो सिलेक्शन देखने के लिए मिलेगा वो डेढ़ सौ क्वेश्चन का के आधार पे किया जाएगा, जहाँ पे क्वालिफाइंग मार्क्स आप सभी के 40 परसेंट देखने के लिए मिलेंगे। यहाँ पे आपका कोई इंटरव्यू नहीं होगा, जैसा कि लिखा हुआ है। अगर बात की जाए डिटेल के बारे में तो आपको देखने के लिए मिलता है कि डेढ़ सौ क्वेश्चन आपके होंगे, डेढ़ सौ मार्क्स आपको देखने के लिए मिलेंगे, ढाई घंटे का आपको समय दिया जाएगा, जहाँ पे आप सभी के सामने general awareness, reasoning, arithmetical, numerical ability और भी बहुत सारे जो सब्जेक्ट हैं, इन सभी के यहाँ से जो आपकी परीक्षा है वो देखने के लिए मिलेगी। किस में से कितने कितने क्वेश्चन आपके देखने के लिए मिलते हैं इसके बारे में भी जानकारी लिखी हुई है। पूरी जानकारी आप सभी के सामने देखने के लिए मिल जाती है। अगर बात की है डिफ़िकल्टी लेवल के बारे में तो टेंथ स्टैंडर्ड का आपका पेपर होगा, फोर्टी परसेंट आप सभी को यहाँ से लाने पड़ेंगे जैसा कि लिखा हुआ है। नेगेटिव मार्किंग भी यहाँ पे अप्लाई होगी जीरो पॉइंट टू फाइव की। इसके अलावा आपका जो एग्ज़ाम होगा वो हिंदी इंग्लिश दोनों में देखने के लिए मिलेगा। जो भी अभ्यर्थी आवेदन करना चाहते हैं हिंदी इंग्लिश में आवेदन कर सकते हैं। लेकिन एक बात मैं आप सभी को और बता दूं, चूँकि आप जानते हैं कि चंडीगढ़ पंजाब में पड़ता है, तो पंजाब वाले जो भी अभ्यर्थी वहाँ से आवेदन करते हैं उनके लिए यहाँ पे लिखा हुआ है कि जो भी अभ्यर्थी सबमिट करते समय फॉर्म को यहाँ पे सिलेक्ट करेंगे ऑप्शन को पंजाबी मीडियम वालों के लिए, उनके लिए जो यहाँ पे आपका जो एग्ज़ाम होगा वो यहाँ पे पंजाबी लैंग्वेज के अंदर भी देखने के लिए मिलेगा। मतलब ये है कि अदर अभ्यर्थी तो आवेदन करेंगे ही करेंगे, लेकिन जो भी यहाँ से पंजाब से करेंगे उनके लिए पंजाब अगर वो सिलेक्ट कर लेते हैं तो उनका पेपर पंजाब में देखने, पंजाबी में देखने के लिए मिलेगा। सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में यहाँ पे जानकारी लिखी हुई है, अगर आप इसके बारे में पढ़ना चाहें तो पढ़ लें, क्योंकि ये बहुत लंबा डिटेल हो जाएगा। इसके बारे में अगर बात की जाए एज लिमिट को लेकर तो 21 से लेकर 37 वर्ष के अभ्यर्थी इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। एस सी ओ बी सी यहाँ पे जो भी होंगे उनको यहाँ से जो छूट है वो देखने के लिए मिलेगी। ONLINE आवेदन करने के लिए यहाँ पे लिखा हुआ है कि एप्लीकेशन फ़ीस आप सभी को एक हज़ार रुपये देनी पड़ेगी अनरिजर्व के लिए। अगर आप यहाँ से आते हैं एस सी या फिर ओ बी सी अभ्यर्थी तो पाँच सौ रुपये आपको यहाँ से जो फीस है वो देनी पड़ेगी, जिसके बारे में डिटेल में जानकारी लिखी हुई है। इसके अलावा आप सभी अगर जानना चाहें ज़्यादा जानकारी तो यहाँ पर डिटेल में नंबर, इसके अलावा ईमेल भी देखने के लिए मिल जाती है।
आप अपनी जो भी जानकारी है वो यहाँ से ले सकते हैं। फिलहाल आपके रिज़ल्ट के बारे में लिखा हुआ है कि ऑफिशियल वेबसाइट पे आपका जो परिणाम है वो एग्ज़ाम के बाद जारी कर दिया जाएगा। इसके अलावा और भी बहुत सारी ऐसी जानकारी जो कि आपके एग्ज़ाम से संबंधित हैं वो भी इस नोटिफिकेशन के अंदर देखने के लिए मिल जाती हैं। अगर आप जानना चाहें तो इसको समझ सकते हैं और उसके अनुसार आप लोग आवेदन कर सकते हैं। अगर आप इस नोटिफिकेशन को लेना चाहते हैं तो हम शेयर करवा देंगे अपने टेलीग्राम चैनल पर। वीडियो को लाइक कर दें, साथ ही शेयर कर दें।